Hi guys, welcome back to the channel. और हिंदी एपिसोड का दूसरा एपिसोड है और आज हम पहली बार हिंदी में बुक रिव्यू करने वाले हैं। Shantaram जो बुक है Gregory David Roberts की, बहुत मोटी किताब है, बहुत ज़्यादा मोटी, 950 पेज है इसमें। 950 पेज की एक मैसिव बुक Shantaram नाम की आई थी Gregory David Roberts. और मज़े की बात यह है कि इसका हिंदी वर्जन भी अवेलेबल है मार्केट में, इसलिए मैंने सोचा कि this is the best book, इस बुक से स्टार्ट करना चाहिए हिंदी का बुक रिव्यू। अम, मैंने इसका इंग्लिश वर्जन ऑलरेडी बना दिया है, लेकिन हिंदी वाले रिव्यू में हम थोड़ा और डीप जाने वाले और हम समझने वाले हैं कि ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई ग्रेगरी भाई साहब को कि उन्होंने 950 पेज की एक किताब लिख डाली, पूरी की पूरी किताब लिख डाली। इस वीडियो में हम हिंदी में बात करने वाले हैं Shantaram के। आपको ये बुक का नाम पढ़ के थोड़ा अजीब सा नहीं लगा? Shantaram, Shantaram कैसा नाम होता है यार, बहुत ही देसी टच नहीं दे रहा। और ये ऑथर का नाम क्या है? Gregory David Roberts. ये तो बड़ा अंग्रेज लग रहा है यार। मेरा तो यही पहला रिएक्शन था जब मैंने इस किताब के बारे में सुना था कि Shantaram नाम कैसे रख सकते हो यार, Shantaram तो कोई वर्ड भी नहीं है इंग्लिश में। और ये ग्रेगरी भाई साहब को ऐसी क्या ज़रूरत आ पड़ी कि इन्होंने Shantaram की, Shantaram नाम से ही पूरी बुक निकाल दी और इतना बड़ा रिस्क लिया यार, 950 पेज लिखे और उसके बाद Shantaram नाम लग-, रख दिया। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है यार। अ, 950 पेज की है, लेकिन इन 950 पेज में जब आप इसको ठीक से ढंग से पढ़ोगे और आपको पहले ही 50 पेज में लग जाएगा कि ये इतनी बड़ी बुक इन्होंने क्यों लिखी, क्योंकि एक एक डिटेल को इतना ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन किया है, एक एक चीज़ को इतना अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आपको लगेगा ही नहीं यार ये रिय-, रियलिटी से फिक्शन में, फिक्शन से रियलिटी में कब शिफ्ट हो रहा है, कुछ पता ही नहीं चलेगा। और यही इस बुक की खासियत है कि आप जब इसको पढ़ने बैठते हो तो आपसे ये बुक नीचे रखी नहीं जाती। इतना फैसिनेटिंग है, इतना अच्छा लिखा है ग्रेगरी भाई साहब ने। पूरी बात करने वाले हैं इस वीडियो में। और ये तो मैंने एक छोटी सी चीज़ बताई कि जो मुझे और लगी थी यार, Shantaram कैसा नाम होता है। एक थोड़ा सा ब्रीफ आपको इस किताब के बारे में देता हूँ। तो ये जो किताब है ये स्टार्ट होती है, एक इंसान है लिन बाबा, उनके तरफ से स्टार्ट होती है। और लिन बाबा जो है ऑस्ट्रेलिया के जेल से एस्केप करके इंडिया आ जाते हैं और धारावी में, मुंबई में धारावी जो स्लम है वहाँ पे अपना गुजारा करते हैं। और ये किताब एक लिटरेरी मास्टरपीस है और ये इन्होंने अपने बुक कवर में ही लिखा हुआ है, भाई लिटरेरी मास्टरपीस है ये, क्योंकि इतना बड़ा रिस्क तो लिया ही है, 950 पेज जो लिखे हैं। और मुझे जहाँ तक लगता है और बाकी लोगों को भी लगता है इस किताब को पढ़ने के बाद कि ग्रेगरी भाई साहब ने अपनी खुद की कहानी लिखी है, क्योंकि वो खुद भी जेल से भागे थे और इन्होंने इस इस बुक में क्योंकि 950 पेज की है ऑब्वियसली, तो इतने सारे कैरेक्टर हैं, उन सबका कैरेक्टर डेवलपमेंट किया है। और मुझे लगता है कि ये जो कैरेक्टर डेवलपमेंट हर एक कैरेक्टर का टाइम पास हो रहा है साथ साथ, मतलब टाइम तो पास हो ही रहा है, साथ साथ कैरेक्टर का डेवलपमेंट होना और वो सब शो करना एक किताब में बहुत डिफिकल्ट होता है, लेकिन इन्होंने बहुत आसानी से उसे किया। और यार India ke Baare Me book लिखी है तो India के कल्चर, India की चीज़ें, India की डाइवर्सिटी, हर चीज़ को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लोर किया है। कोई फॉरेनर आ रहा होता है ना India, तो उसको Shantaram गिफ्ट की जाती है कि भैया ये पढ़ लो, इसमें पूरा India के बारे में सब कुछ मिल जाएगा। और अगर इस बुक की थीम के बारे में बात की जाए भैया, तो एक बहुत ही थ्रिलिंग प्लॉट है, एक ऐसा प्लॉट जहाँ पे हर चीज़ हो रहा है यार, हर जॉनरा को एक्सप्लोर कर दिया, रोमांस हो रहा है, थ्रिलर है, मिस्ट्री है, रिडेम्पशन है, फॉरगिवनेस है, सर्च फॉर मीनिंग है, तो हर तरीके का थीम इसमें हो गया भैया। क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप एक क्रिमिनल की स्टोरी पढ़ रहे हो, क्रिमिनल मतलब वो जेल से भाग के आया है और उसका forgiveness, redemption, search for meaning, ये सब अगर आप पढ़ोगे, मतलब खुद के बारे में इंसान का कैसे ट्रांसफॉर्म हो रहा है, वो खुद भी ट्रांसफॉर्म होता है, वो खुद लास्ट में जो भी उसके साथ होता है, मैं बोलना नहीं चाहूँगा क्योंकि वो स्पॉइलर हो जाएगा। फिलोसफिकल रिफ्लेक्शंस है, तो फिलोसफिकल थीम्स बहुत सारी एक्सप्लोर की गई हैं, बहुत ज़्यादा थ्रिलिंग प्लॉट है, बहुत ज़्यादा क्राइम, रोमांस, एडवेंचर, सबका एक यार बैलेंस बना के चला है ताकि सब चीज़ एक ही किताब में कवर कर दे। दो ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स हैं इस किताब की। अ, मैं ये नहीं बोलूँगा नेगेटिव मतलब इसको यार हमेशा बुरी सेंस में मत लेना, लेकिन, अ, ऐसी कुछ चीज़ें जो मुझे इस बुक में ख़राब लगी या मुझे लगता है कि ग्रेगरी भाई साहब थोड़े और उसको इम्प्रोवाइज़ कर सकते थे। एक तो 950 पेज की किताब है यार, ऑब्वियसली जो डिटेल्स हैं कुछ ज़्यादा ही उन्होंने ओवरली डिटेल कर दिया, तो अगर थोड़ा सा उसको कम रखते तो भी चलता, हमें ऐसे भी समझ आ रहा था, लेकिन वो ओवरली डिटेल्ड है। शायद अगर वो फॉरेनर के पर्सपेक्टिव से देखो तो शायद सही किया, लेकिन मुझे लगता है कि कहीं कहीं पे कुछ कुछ पॉइंट्स पे ऐसा डिटेल डाला है जिससे जो पूरी स्टोरी है उसका पेस भी बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है। कहीं कहीं पे कुछ कुछ पॉइंट्स पे आपको ऐसा लग सकता है। दूसरा मुझे ऐसा लगता है कि एक जो चीज़ है ना, क्योंकि मैं आज तक नहीं समझ पाया कि कितनी बुक फिक्शनल है और कितनी बुक ऑटोबायोग्राफिकल है, तो ऑटोबायोग्राफी और फिक्शन के बीच में कहीं भी लाइन मैं ड्रॉ ही नहीं कर पाया। तो मुझे लगता है कि मुझे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है उसे, क्योंकि ऑटोबायोग्राफी भी है तो यार पढ़ने में तो बहुत मज़े, मज़ा आया, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगा कि कुछ पार्ट अगर, अगर मतलब वो ऑटोबायोग्राफिकल है तो लिखा तो है यार, सही लिखा है, अपने एक्सपीरियंस से इंसान लिखता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो एक नेगेटिव एस्पेक्ट भी बना देता है। लेकिन मुझे लगा कि there is a slight detract from authenticity, लेकिन उतना भी नहीं कि आप इसको क्रिटिसाइज करो।
क्योंकि बहुत सारी कंट्रोवर्सीज इस किताब से निकली थी कि कितना भैया कितना सच है आपकी ज़िंदगी का। मुझे नहीं लगता कि ये एक कोई क्वेश्चन है आ, करने का, लेकिन कुछ क्रिटिक्स ऐसा बोलते हैं, इसलिए मैंने सोचा कि ये पॉइंट भी मेंशन कर दूं वीडियो में। अब इस पॉइंट पे आते हैं कि भैया आपको ये किताब पढ़नी क्यों चाहिए। यार देखो, अगर आप फिक्शन वाले हो और आपको बुक पढ़ना अच्छा लगता है तो ऑब्वियसली आपने ये पढ़ा तो होगा ही, पिक तो ज़रूर किया होगा एक बार। जस्ट सी द लेंथ, इतनी मोटी बुक है, लेकिन मुझे पता है जो लोग बुक पढ़ते हैं उनको ये तो पतला ही लगेगा, तो यार पढ़ लेना, क्योंकि मैंने भी पढ़ी थी और मुझे लगता है कि this is worth the time. आपका बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं होने वाला, पैसा वेस्ट नहीं होने वाला, इस पे तो बिल्कुल नहीं होने वाला। तो लिंक नीचे है यार, खरीद लेना इस किताब को। एक बार फिर भी मैं बता देता हूँ कि किन लोगों को ये किताब पसंद आएगी और किन लोगों को पसंद नहीं आएगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा, अगर आप वो वाले हो जिनको रिडेम्पशन, सारे थीम्स बेसिकली जिसमें मेजर फोकस रिडेम्पशन पे होता है, लाइफ के रिफ्लेक्शंस पे होता है, जैसे एल्केमिस्ट पाउलो कोएलो बहुत सही किताबें लिखते हैं इन चीज़ों पे, ह्यूमन नेचर जानने का होता है, अगर आप उनमें से हो तो आपको ये ज़रूर है यार एक बार पढ़नी चाहिए Shantaram. अ, भले आप स्किप करके पढ़ो थोड़ा थोड़ा, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिटेल है कहीं कहीं पे। कैरेक्टर्स बहुत ज़्यादा कंपेलिंग है, अगर आपको कैरेक्टर्स ज़्यादा नहीं पसंद किसी किताब में तो शायद आपको ये बुक बोरिंग लग सकती है, लेकिन मुझे लगता है कि, कि जितने ज़्यादा कैरेक्टर्स है ना उतना ज़्यादा फन ऐड होता है। तीसरा, कल्चरल इमर्शन बहुत ज़्यादा है, तो India ke Baare Me, कल्चर के बारे में, डिवर्सिटी के बारे में, मुंबई का अंडरवर्ल्ड भी इसमें है कैप्चर्ड। तो मुझे लगता है कि हम लोग भी इंडियंस हैं, लेकिन हम लोग को पूरा India का अंडरवर्ल्ड, क्राइम वर्ल्ड, ये सब के बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं है, तो थोड़ा बहुत insights आपको इस किताब में मिलेगा। अगेन फिक्शनल है लेकिन ऑटोबायोग्राफिकल भी है, इसलिए मैं कह रहा था कि ये जो पॉइंट है ये नेगेटिव पॉइंट भी है, क्योंकि मुझे नहीं पता चल रहा कि कौन सा पार्ट फिक्शनल है और कौन सा असली है। तो I think that is one of the best things जो ग्रेगरी भाई साहब ने करी। अ, एक बहुत ही अच्छे राइटर की निशानी भी है ये कि आपको वो पता ही नहीं लगने देगा कि असली लाइफ का क्या है और फिक्शनल क्या है। एडवेंचर बहुत ज़्यादा है, तो जिनको एडवेंचरस नॉवेल्स पसंद है तो यार Shantaram तो पढ़ ही लो, मिस्ट्री पसंद है Shantaram पढ़ लो। तो Shantaram मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ लोगों को, और पढ़ो यार, क्योंकि बहुत अच्छी किताब है। और मैं, मुझे ग्रेगरी भाई साहब से कोई पैसा नहीं मिले इस रिव्यू को बनाने के लिए। मैंने आज तक कोई रिव्यूज़ बिना, सारे, सारे रिव्यूज़ बिना पैसे लिए किए हैं, और अगर, अ, पैसे मिल रहे होते तो शायद आज मैं मिलियनेयर होता, लेकिन हूँ नहीं। अ, बहुत ही अच्छी मास्टरपीस है। इसके साथ साथ इनकी जो है ये बुक तो बहुत पहले आई, इसकी एक मूवी आई जो एप्पल टीवी पे अवेलेबल है। अगर आप आईफोन यूज़र हो या आईओएस यूज़र हो तो आपके पास डेफिनेटली एप्पल टीवी तो होगा ही यार, एक बार Shantaram मूवी भी चेकआउट कर लेना। मेरे पास है लेकिन, अ, मैंने अभी तक देखी नहीं। और, अ, मुझे लगता है क्योंकि फिल्म में, क्योंकि ये लोग असली लोकेशंस पे शूट नहीं कर पाए तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया उन लोगों के लिए। कुछ जो चीज़ें हैं, कुछ जो लोकेशंस हैं, उनके बारे में बात करते हैं यार। ये जो किताब है कोलाबा के बारे में बहुत बातें हुई हैं, कोलाबा के बारे में बात की गई है। लियोपोल्ड कैफ़े ऑब्वियसली यार, कॉफ़ी हाउस, बार, पब्स, ये सारी जो एलिमेंट्स हैं होनी चाहिए किताब में। जो जिस किताब में ये एलिमेंट होती है मैं वो किताब ज़रूर पढ़ता हूँ। चोर बाज़ार भी बहुत ज़्यादा इसमें किताब में मेंशन हुआ है। स्लम एरिया तो है ही यार, धारावी जो एशिया का लार्जेस्ट स्लम है, one of the largest slums है, that is located in the heart of Mumbai. वो बेसिकली दिखाता है कि कितनी गरीबी है, कितना ज़्यादा एक ही सिटी में रिचनेस भी है और गरीबी भी है। लोग अमीर भी बहुत हैं उसी शहर में, सपने देखने आते हैं, और गरीब भी हैं। तो वो जो दोनों जो है ना स्लम एरिया वाला, बहुत अच्छा सीक्वेंस इस बुक में शूट हुआ है, शूट हुआ है और रिकॉर्ड हुआ है, और इस बुक में है पढ़ने के लिए। और ऑब्वियसली यार क्रिमिनल की स्टोरी है तो जेल भी होगा ना, आर्थर रोड जेल की बात की गई है इस बुक में। बहुत ही एक रियल और हिस्टोरिक प्रिजन है मुंबई का, तो उसके बारे में भी बात की गई है। और भी बहुत सारे लोकेशंस हैं यार, लेकिन ये कुछ मेजर लोकेशंस अगर आप मुंबई से हो आप रिलेट कर पाना। अगर आपने ये बुक ऑलरेडी पढ़ी है तो मुझे बताना यार कमेंट सेक्शन में क्या सोचते हो Shantaram Ke Baare Me. और हम मिलेंगे अगले हिंदी एपिसोड में अगले किसी फैसिनेटिंग बुक रिव्यू के साथ। तो मुझे सजेस्ट भी करना आ, कुछ किताबें जो मैं पढ़ूँ और मैं उसे रिव्यू दूँ हिंदी में। बाकी अगले संडे इंग्लिश एपिसोड में मिलेंगे, उसके बाद हिंदी एपिसोड में मिलेंगे। तो तब तक के लिए बाय बाय।